Alka Lamba हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। Alka Lamba, ये जितनी पार्टियां हम हमको सामने दिखाई दे रही हैं अलग अलग नामों से, ये कांग्रेस से ही किसी ना किसी समय निकलकर बनी हुई पार्टियां हैं ज्यादातर। उसके बावजूद ये ये क्या भाव है? ये कृतघ्नता है या कांग्रेस की अक्षमता की वजह से अब खुद को दूर दिखाने की कोशिश है? ये क्यों है, इस तरह की परिस्थितियां क्यों बन रही हैं?
दिनेश जी देखिए, आप अनुभवी पत्रकार हैं, मैं आपसे पूछना चाहूंगी, क्या बीजेपी के बिना एनडीए का वर्चस्व है और क्या कांग्रेस के बिना यूपीए की कोई कल्पना कर सकता है? या आपसे पूछ रही हूँ। बहुत बार कोशिश हुई थर्ड फ्रंट बनाने की, minus B J P minus Congress U P A N D A third front, मुंह के औंधे बल आकर गिरे। अब बात आती है कांग्रेस, वो जो गांधी की विचारधारा है, जो देश को एक रख कर आगे बढ़ने की विचारधारा है, दूसरी तरफ गोडसे, संघ, आर एस एस की नफरत धर्म के नाम पर अत्याचार दलित और बांटने की है। कांग्रेस और श्री राहुल गांधी जी सीधे लड़ाई लड़ रहे हैं। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ, क्या यही Mamata Banerjee और टीएमसी कभी यूपीए का हिस्सा है? अभी नहीं है, नौ साल से दो हज़ार बारह से इक्कीस आ गया हमारा, तो यूपीए का वो हिस्सा नहीं है आज जिसके बारे में वो बोल रही है। एनडीए का हिस्सा जरूर रही वो, एनडीए में ही नहीं, वो भाजपा की सरकार में मंत्री भी रही। क्या कोई ये कह सकता है कि राहुल गांधी जी कभी भाजपा या एनडीए में जाकर मंत्री पद के लिए या मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री का सपना स्वीकार करने के लिए भाजपा का हिस्सा बनेंगे? पर हाँ, Mamata Banerjee ऐसा कर चुकी हैं और कर सकती हैं। उनका जो अपना, अब कहें उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी के ऊपर किस तरीके से ईडी का शिकंजा है, ब्लैकमेल हो रही है और वहां वहां जा रही है जहां पर कांग्रेस भाजपा को टक्कर दे रही है और दि, दिखा रही है हारते हुए गोवा, उत्तराखंड, आपका, आपके दूसरे राज्य। अब मैं फिर मुद्दे पर ही रहूंगी। मैं ये आपसे पूछ
नहीं, लेकिन अलका जी, यहां पर यह तो कहा ही नहीं जा रहा है ना, ये तो कहा ही नहीं जा रहा है कि यूपीए का वजूद रहेगा कांग्रेस के बगैर।
क्या?
वो ये कह रहे हैं कि यूपीए है कहां? अब तो यूपीए की ही बात, ये united progressive alliance कहां है अब? अब दूसरा कोई अलायंस होगा और उसकी धुरी बनेगी Mamata Banerjee. अब तो ये बात कही जा रही है। आता हूं मैम आपके पास।
अड़ी सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे सिर्फ tv nine Bharatvarsh पर।
देश बनता है अपने नागरिकों से, ऐसे नागरिक जो अधिकार के साथ कर्तव्य पर भी ध्यान दें, जो सच्चाई का आदर करें, लेकिन असत्य से लड़ना भी सीखें, जो सिर्फ जानकार न बने बल्कि जागरूक भी रहें। इस काम में टीवी नाइन डिजिटल है आपका मददगार लगातार, ताकि आप भीड़ का हिस्सा न बने बल्कि राह दिखाएं भीड़ को। देखते रहिए टीवी नाइन डिजिटल।